Hello friends, welcome to study stage. तो आज की इस वीडियो में हम लोग principal के पास यानी Headmaster के पास application लिखना सीखेंगे। तो बहुत ही आसान तरीका से यहाँ पे हम आपको बताएंगे कि Headmaster के पास यानी principal के पास application कैसे लिखा जाता है, लिखने का तरीका क्या है। तो स्टार्टिंग में सबसे पहले आपको क्या लिखना है, टू कॉमा देना है। आप लिख सकते हैं the principal या फिर the Headmaster भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हम the principal ही लिखते हैं, आप इन दोनों में से कोई भी लिख सकते हैं, principal और Headmaster भी। फिर कॉमा देंगे। उसके बाद जो है आपको अपने स्कूल का यहाँ पे नाम लिखना है, जो भी आपके स्कूल का नाम है वो लिखेंगे। फिर कॉमा देंगे। अब आपका जो स्कूल कहाँ पे है वो उसका एड्रेस यहाँ पे लिखना है और यहाँ पे हमें फुल स्टॉप दे देना है इतना लिखने के बाद। ये था मेन स्टार्टिंग पॉइंट में। अब जो है आपको सब्जेक्ट लिखना है, यानी किस चीज़ के लिए आप छुट्टी लेना चाहते हैं, मतलब उसमें आपको वो लिखना है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे सब्जेक्ट, सब एस यू बी करके आप शॉर्ट फॉर्म में भी लिख सकते हैं या फिर फुल फॉर्म में भी सब्जेक्ट लिख सकते हैं। तो आपको जो है कितने दिन की छुट्टी चाहिए, फिर किस चीज़ से रिलेटेड छुट्टी चाहिए वो यहाँ पे आपको लिखना है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं, तो हमने यहाँ पे application फॉर टू डेज, दो दिन की छुट्टी के लिए यहाँ पे application लिखना है। तो अब स्टार्ट कीजिए। आप यहाँ पे सर या मैडम कोई भी लिख सकते हैं, सर या मैडम में से दोनों में से कोई लिख सकते हैं। उसके बाद आपको स्टार्टिंग में क्या लिखना है, मोस्ट हम्बली एंड, तो principal सर के पास लिख रहे हैं तो बहुत ही विनम्र से यहाँ पे हम लिखेंगे, बात करेंगे तो most humbly and respectfully, respectfully, ये सब कुछ वर्ड जो है आपको याद करने पड़ेंगे। Respectfully I beg to say that. अब देखिए आपको जिस चीज़ के बारे में छुट्टी लेना है उसके बारे में लिखना है। अगर आपकी तबीयत खराब है और आप छुट्टी लेना चाहते हैं तो इसके बारे में लिख सकते हैं। तबीयत खराब के बारे में तो कैसे लिखेंगे, I am suffering, I am suffering from high fever. आपको फीवर लगा हुआ है तो इस चीज़ के बारे में यहाँ पे आपको लिखना है, तो यही लिखेंगे I am suffering from high fever since last night, last night. ठीक, अगर आपको फीवर लगा हुआ है तो अगर application लिखना चाहते हैं तो बिल्कुल इसी तरीके से यहाँ पे हम लिखेंगे। उसके बाद क्या लिखना है, so I am so I am unable to attend my class my class from fifth fifth July to seventh July. आप कोई भी यहाँ पे जिस दिन आप जिस डेट को छुट्टी लेना चाहते हैं वो डेट यहाँ पे आपको लिखना होगा। ठीक, उसके बाद जो है आपको यहाँ पे फिर आगे क्या लिखना है, so grant me so grant me leave for two days. ठीक, उसके बाद जो है I shall be obliged to you. यहाँ पे हमारा जो है application यहाँ पे पूरा कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद आपको जब पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो उसके आगे हमें क्या लिखना है, यहाँ पे इसके नीचे थैंकिंग you, आप फिर धन्यवाद उनको देंगे तो लिखेंगे थैंकिंग you. ठीक, और अपने बारे में यहाँ पे लिखना है कि your obedient student या फिर your faithfully student, ऐसे लिख सकते हैं दोनों में से कोई भी। तो यहाँ पे हम लिखते हैं your faithfully student, या यहाँ पे आप लिख सकते हैं your obedient student. उसके आगे आगे आपको अपना नाम यहाँ पे लिख देना है, नेम। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको क्लास लिख देना है। उसके बाद फिर यहाँ पे आपको रोल नंबर लिख देना है। आपका यहाँ पे जो है अब principal के पास application बनकर रेडी हो गया है। अब जाकर के स्कूल में आप जमा कर सकते हैं। तो इसी तरीके से हमें application लिखना है principal के पास। I hope आपको ये application अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। आप इसे अच्छे तरीके से याद भी कर सकते हैं। अगर आप प्रैक्टिस करेंगे बार बार तो आपके माइंड में सेट हो जाएगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.